वीवो चाइना में थेश अगस्त को अपना नया स्मार्टफोन वीवो आईक्यू प्रो 5G एडिशन को पेज किया है वीवो आईक्यू प्रो का 4G वेरेंट भी है यह नया फोन कंपनी की आईक्यू स्रीज में IQ निवो को जोइन करेगा तो आज के इस वीडियो में हम वीवो आईक्यू प्रो के बारे में बात करेंगे जानेंगे इसके स्पेसिफिकेशन और इसके इंडियन प्राइजिंग के बारे में तो वीडियो का इन तक जरूर देखें Vivo IQ Pro का जो 5G edition है और 4G edition दोनों का specification सेम है कीमत और connectivity को छोड़ का दोनों में कोई difference नहीं है वहीं अगर specification की बात करें तो बात करते हैं डिस्प्ले की 6.41 इंच का Full HD Plus 1080 x 2340 Pixel Super AMOLED डिस्प्ले के साथ In Display Finger Fin sensor है फोन में OctaGore Qualcomm Snapdragon 855 Plus Processor के साथ 12 GB तक RAM है इसके अलावा फोन के बैटरी बेकप की बात करें तो 4,500 इमेच की बैटरी है जो 44 Watt Fast Charging को सपोर्ट करेंगी अगर हम Camera Setup की बात करें तो फोन में 30 एर कैमरे दिया गया है 48 Megafixel का Primary Sensor दिया गया है 13 Megafixel का Wide Angle एक Sensor दिया गया है और 2 Megafixel का Depth Sensor दिया गया है Selfie और Video Calling के लिए फोन में 12 Megafixel का Dual Pixel का Front Camera दिया गया है Vivo के इस फोन में 256 GB तक का UFS 3.0 Storage है लेकिन Storage को बढ़ाने का कोई Option नहीं है अन्य Specification के बात करें तो फोन में NSV सपोर्ट भी दिया गया है Dual SIM वाले Vivo IQ Pro 5G Edition का एक स्लोट में 5G Connectivity और दूसरे में 4G LTE सपोर्ट है दूसरी और इसके 4G Variant के दोनों स्लोट में 4G Connectivity सपोर्ट मिलेगा फोन Android 9 Piper Based Funtouch OS 9 पर चलता है वहीं अगर इसके Pricing की बात करें तो Vivo का अनुशार IQ Pro 4G Variant के 8GB RAM और 118GB Storage Variant की कीमत 3198 GB U1 लगबग 32,000 रुपया है 12GB RAM प्लस 118GB Storage Variant की कीमत 3498 GB U1 लगबग 35,000 रुपया है वहीं Vivo IQ Pro 5G Edition के 8GB RAM और 118GB Storage Variant की कीमत 3198 GB U1 लगबग 38,000 रुपया है फोन के 8GB RAM प्लस 256GB कीमत 3998 GB U1 लगबग 44,000 रुपया है और 12GB प्लस 118GB Storage Variant की कीमत 4,998 GB U1 लगबग 41,000 रुपया है Vivo ने स्मार्टफोन के 3 कलर Variant उता रहे है IQ Pro के चाइना में 4G Variant की बिकरी 29 अगत से तो है लेकिन इसके 5G Variant की बिकरी 2 सिप्तंबर से सुरू होगी फिलाल इस बार में कोई भी जानकारी नहीं है कि चीन के बाहर अनिय मार्केट में फोन को कब तक एवलेवल कराया जाएगा तो आपको इस स्मार्टफोन के बारे में क्या सोचते हैं और आपको इस स्मार्टफोन का कौन सा फिचत सबसे अच्छा लगा कमेंट करके जरूर बताएगा और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दें और इस चैनल को सब्सक्राइब करके साथ इसाथ अब बेल आइकन को भी जरूर दबा दें